तो लास्ट डिस्कशन से ये हम लोग का क्लियर हो गया था कि बिजनेस के साथ जब एक्सटर्नल पार्टीज का कुछ ट्रांजैक्शंस होगा, अगर उससे फंड का आउटफ्लो होगा तभी उसको हम क्या बोलेंगे, एक्सपेंसेस या तो फिर चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट, जो PROFIT&LOSS ACCOUNT के अंदर में आता है। यही आता है PROFIT&LOSS ACCOUNT के डेबिट साइड में, ठीक है। तो अब हम ये देखेंगे कि जो बिजनेस के साथ ये जो इंटरनल पार्टी है, दैट इज ओनर, अगर ये दोनों के बीच में अगर कोई ट्रांजैक्शंस हुआ तब ये कहाँ पे आना चाहिए, ठीक है। चलो इसका डिस्कशन अब हम लोग स्टार्ट करते हैं। जब बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन, जो इस जगह पे हम लोग एग्जाम्पल लेते हैं रोशन एंड कंपनी, जब इसके साथ, जब बिजनेस ऑर्गेनाइजेशंस के साथ ओनर लोगों का ट्रांजैक्शंस हो रहा था, ठीक है। अब ये ट्रांजैक्शंस क्या हो सकता है, मान लो सैलरी टू ओनर, मान लो interest on capital. Interest on capital मतलब क्या होगा, जो ये ओनर ये बिजनेस फर्म को जो कैपिटल दिया था बिजनेस करने के लिए, अब ये, ये ओनर लोग फर्म को बोल रहा है कि उसके ऊपर हम लोगों को इंटरेस्ट पे करना होगा, तो इसीलिए बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन इसको इन लोगों को दे रहा है, ओनर को दे रहा है कि इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। ये भी ट्रांजेक्शन्स हो सकता है ये दोनों पार्टी के बीच में। और क्या ट्रांजेक्शन्स हो सकता है, और कमीशन पे हो सकता है, कमीशन दे रहा है। ऐसे जो भी ट्रांजेक्शन्स है, ऐसे जो भी ट्रांजेक्शन्स है जहां पे जो दो पार्टी होगा वो होगा एक तरफ से बिजनेस ऑर्गेनाइजेशंस और एक होगा ओनर, ऐसे जो भी ट्रांजेक्शन्स होगा ये सब ट्रांजेक्शन्स तब कहाँ पे आना चाहिए, ये हम लोग अब सीखेंगे। तो इस जगह पे एक प्रैक्टिकल सिचुएशंस हम लोग समझ लेते हैं। प्रैक्टिकल सिचुएशंस क्या है जो घर में हम लोग का होता है। मान लो किसी का पापा का, रोशन के मैं पापा का एग्जाम्पल ले लेता हूँ। रोशन का पापा का काम क्या है, उनका जो काम है वो है बिजनेस।
अब वो क्या करते, पूरा साल बिजनेस कर रहे, या तो फिर एक ही दिन का मान लेता हूँ, एक ही दिन का, उससे ज़्यादा चीज़ छोटा हो जाएगा, समझ में बहुत ही हम लोगों का सुविधा होगा। तो एक दिन जब उन्होंने पूरा बिजनेस किया, बिजनेस के हिसाब से उन्होंने मान लेते जो कंप्यूटेशंस होता है, सेल किया एक लाख का। अब वो क्या करेंगे अल्टीमेटली इससे प्रॉफिट डिटरमाइन करेंगे। प्रॉफिट डिटरमाइन करने के लिए क्या करेंगे, जितना भी एक्सपेंसेस हुआ दैट इज मान लो परचेस के समय जो लगा सेवेंटी थाउजेंड, उसके बाद रेंट पे करना पड़ा लैंडलॉर्ड को, पे करना पड़ा मान लो फाइव थाउजेंड, उसके बाद और भी जो अदर एक्सपेंसेस है वो सब माइनस किया, माइनस कितना हुआ मान लो थ्री थाउजेंड। अब माइनस करने के बाद आया कितना, वन लाख से अगर सेवेंटी एट थाउजेंड हम लोग माइनस करेंगे तो रहेगा ट्वेंटी टू थाउजेंड, ठीक है। अब इतना पैसा एंड ऑफ द डे उनके रोशन के पापा के पास रहेगा। अब ये ट्वेंटी टू थाउजेंड वो घर में लेके आए, ले आने के बाद मान लेते हैं हम लोग वो दुर्गा पूजा का एग्जैक्टली थोड़ा आगे वाला दिन है, तो अब रोशन ने बोला पापा मुझे कुछ पॉकेट मनी दीजिए। अब रोशन को दिया मान लेते हैं टू थाउजेंड। अब रोशन को मम्मी की मम्मी को दिया, रोशन के मम्मी को दिया, अब वो भी मान लेते हैं कुछ टेन थाउजेंड। और बाद बाकी जितना फैमिली मेम्बर्स है, जितना भी फैमिली मेम्बर्स है वो फैमिली मेम्बर्स को भी कुछ दिया, वो भी मान लेते हैं फाइव थाउजेंड, ठीक है। अब देखो ये जो बिजनेस फॉर्म है रोशन फादर, रोशन का पापा का जो बिजनेस है, अगर इनके हिसाब से, अगर इनके हिसाब से अगर हम लोग पूरा ये कैटेगरी को देखेंगे ना, ये उनका एक्सपेंसेस है, क्योंकि ये जितना बड़ा उससे प्रॉफिट उससे घटा, दैट इज एक्सपेंसेस या तो फिर चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट, ठीक है। ये सब होता है एक्सपेंसेस या तो फिर चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट। ये रोशन के पापा खुद ही बोलेंगे कि आज मेरा ना सेवेंटी एट थाउजेंड एक्सपेंसेस हो चुका है, एक्सपेंसेस ये वाला टर्म वो यूज़ करेंगे, ठीक है, क्योंकि ये जो देना पड़ा सब आउटर पार्टी को, एक्सटर्नल को देना पड़ा, ठीक है, कोई उनका खुद का नहीं है।
और सबका स्टेटस भी अलग है। सब एक ही बिजनेस के लिए, उनका जो बिजनेस है सब बिजनेस के लिए एक्सपेंसेस है, इसलिए ये सब हुआ एक्सपेंसेस। मगर जितना उनका प्रॉफिट हुआ, जितना प्रॉफिट हुआ सब एक्सपेंसेस माइनस करने के बाद, इस प्रॉफिट से ही तो रोशन, रोशन का माँ और दूसरा भी जितना फैमिली मेंबर्स है पूजा से पहले इतना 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 करके उन लोगों को दिया। तब अगर कोई पूछे कि तब तो आपका सिर्फ 78,000 एक्सपेंसेस नहीं है, आपका टोटल एक्सपेंसेस तो है, ये भी आपको ऐड करना होगा, 78,000 प्लस 17,000, 2,000, 10,000, 5,000, तो आपको तो 17,000 भी ऐड करके बताना होगा कि आपका टोटल एक्सपेंस उतना है। तब रोशन का पापा क्या बताएंगे, या तो फिर हम लोग का मन क्या बोल रहा है, क्या हम लोग का मन यही बोल रहा है कि रोशन का पापा यही बोलेंगे अरे ना ये उनका एक्सपेंसेस नहीं है, क्योंकि ये जो सब है ये एक्सटर्नल पार्टीज नहीं है, ये रोशन का पापा का फैमिली मेंबर्स है, that is internals, internal member, ठीक है। तो इंटरनल जो भी मेंबर्स है अगर उनको कुछ दिया जाए तो कभी भी इसको हम एक्सपेंसेस भूल से भी नहीं बोल पाएंगे। तब इसको हम क्या बोलेंगे? तो हम लोग पूछते हैं इनसे ही, आप क्या बोलेंगे, ये जो आप 2000, 10,000, 5,000 दे रहे हैं इसको आप क्या बोलेंगे, क्या बोल रहे हैं? तब ये यही बोलेंगे, ये जो मेरा प्रॉफिट है ये सब है APPROPRIATION ITEMS। ये सब क्या होगा, एप्रोप्रिएशंस आइटम। एप्रोप्रिएशंस का मतलब वो स्टार्टिंग में हम लोग डिस्कस किए थे, एप्रोप्रिएशंस मतलब होता है डिस्ट्रीब्यूशंस करना, डिस्ट्रीब्यूशंस करना। तो जो इनकम उन्होंने करके जो प्रॉफिट अर्न किया, ये प्रॉफिट को जब वो देंगे, बांटेंगे, हाँ, आ रहा है ना ये वाला हिंदी में वर्ड बांटना, तो हम तो बोल नहीं रहे कि एक्सपेंसेस हो रहा है। ये जो इंटरनल है फैमिली मेंबर्स है, इन लोग के बीच में ये जो अर्न किया था 22,000, ये वो क्या करे, बांट रहे हैं, that is distributions, that is APPROPRIATIONS item. तो जो बिजनेस के साथ, अब इस जगह पे आ जाते हैं, बिजनेस के साथ ओनर लोगों का ट्रांजैक्शंस में जो भी आइटम होता है जिससे फंड का आउटफ्लो होता है या तो फिर आता है, जो भी है दोनों में, इसलिए मैंने ये भी दिया ये भी दिया इस तरफ से दोनों, तो जो भी होगा उसको हम कभी भी एक्सपेंस नहीं बोल पाएंगे। इस कंसेप्ट के हिसाब से उसको हम क्या बोलेंगे, एप्रोप्रिएशंस आइटम बोलेंगे, ठीक है। तो ये भी होगा Item of APPROPRIATION, item of APPROPRIATION. अब आइटम ऑफ APPROPRIATION, जैसे इस जगह पे, इस जगह पे हम लोग को जो भी मिला था एक्सटर्नल पार्टी के साथ, जो भी ट्रांजैक्शन हुआ था और जिसके कारण से आउटफ्लो हुआ था, वो सब हम कहाँ पे लिख रहे थे? वो सब हम लिख रहे थे इस PROFIT&LOSS के डेबिट साइड में। तो उसी हिसाब से जो भी ट्रांजैक्शंस होगा इंटरनल पार्टी के साथ, दैट इज ओनर के साथ, दैट इज जो भी आइटम है वो आइटम को हम क्या बोलेंगे? उस आइटम को हम बोलेंगे APPROPRIATIONS आइटम। तो उसको लिखने के लिए जो अकाउंट हम लोग यूज करेंगे उस अकाउंट का नाम होगा APPROPRIATION ACCOUNT, item of APPROPRIATION ACCOUNT। तब ये जितना भी चीज़ है, मतलब बिजनेस के साथ जो भी ओनर लोगों के साथ ट्रांजैक्शंस हो रहा है वो सब ट्रांजैक्शंस APPROPRIATIONS जो आए अकाउंट है उस अकाउंट में आएगा। ठीक है, तो अब हम लोग को ये भी पता चल चुका है कि ये जो PROFIT&LOSS APPROPRIATIONS ACCOUNT है, ये जो अकाउंट है, ये account obviously PROFIT&LOSS के बाद ही हम लोग बनाते हैं। ये अकाउंट में, यही अकाउंट में PROFIT&LOSS APPROPRIATIONS ACCOUNT में कौन सा आएगा? आएगा PL distribution items, PL distribution item, मतलब जो पीएल डिटरमाइंड हुआ है इससे पहले वाला अकाउंट में, that is PROFIT&LOSS ACCOUNT में, उसको इस PROFIT&LOSS ACCOUNT में हम लोग बांटेंगे। तो अगर मैं पूछूँ किसके बीच में बांटेंगे, ऑब्वियसली तुम लोग बोलोगे कि वो हम लोग बांटेंगे ओनर्स के बीच में। ठीक है, तो ये PL PROFIT&LOSS APPROPRIATIONS ACCOUNT क्यों तैयार होता है ये भी हम लोगों का क्लियर हो चुका है। अब इन डिटेल्स में हम लोगों को अब ये PROFIT&LOSS APPROPRIATIONS ACCOUNT को लेके अच्छी तरीके से समझना है। ठीक है, चलो स्टार्ट करते हैं। ऊपर में लिख देते हैं PROFIT&LOSS अच्छा, अब देखो ये जो PROFIT&LOSS APPROPRIATION ACCOUNT है, ये अकाउंट, अकाउंट है ना, तो ऑब्वियसली इसमें डेबिट क्रेडिट आएगा। दैट इज इसके, इसका भी ये वाला एक साइड होगा डेबिट वाला, और ये भी एक साइड होगा। अब क्वेश्चन ही है, ये जो डेबिट साइड होगा इसमें कौन सा नेचर का ट्रांजैक्शन आएगा, कौन सा नेचर का ट्रांजैक्शन इस तरफ आएगा और इस तरफ कौन सा आएगा, ये हम लोग को जानना है, क्योंकि ऐसा बहुत ट्रांजैक्शंस रहेगा जो ट्रांजैक्शंस हुआ है between firm and the owners. तो ये दोनों के बीच में जितना भी आइटम रहेगा, जैसे उस जगह पे हम तीन लिखे थे, ऐसा बहुत कुछ रहेगा। तो हम लोग को तो ये जानना होगा ना कि कौन सा ये जो PROFIT&LOSS APPROPRIATION ACCOUNT है इस अकाउंट के डेबिट साइड में आएगा और कौन सा क्रेडिट साइड में आएगा, ये भी तो हम लोग को जानना है। जैसे हम लोग ट्रेडिंग अकाउंट और PROFIT&LOSS ACCOUNT में जाने थे कंसेप्चुअली और उस हिसाब से बहुत अच्छी तरीके से किए भी थे। जैसे PROFIT&LOSS ACCOUNT में इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस और क्रेडिट साइड में वो आएगा इनडायरेक्ट इनकम्स, क्योंकि जो PROFIT&LOSS ACCOUNT है वो है नॉमिनल नेचर का, गोल्डन रूल वही बताता है, उस हिसाब से हम लोग करते थे। तो ये भी तो जानना होगा, अगर ये नहीं जानेंगे तो कैसे करेंगे। तो उस हिसाब से हम लोग को इसका भी अकाउंट का जो नेचर है वो भी हम लोग को जानना है। PROFIT&LOSS APPROPRIATION ACCOUNT का नेचर क्या है, तो अगर इसका भी नेचर हम लोग देखेंगे ना, ये भी है नॉमिनल नेचर का, बस काम खत्म, और कुछ समझने का नहीं है। अब नॉमिनल नेचर का है, अब नॉमिनल नेचर खुद ही बता देता है क्या करना है। तो अगर नॉमिनल नेचर है, अगर डेबिट है तो एक्सपेंस ना, एक्सपेंस हम बोल नहीं पाएँगे, हम बोलेंगे APPROPRIATION ITEM, जिसके कारण से फंड, जिसके कारण से फर्म का जो फंड है उसका आउटफ्लो होगा, क्योंकि डेबिट नॉमिनल अगर डेबिट हुआ तो दैट मीन्स बिजनेस के हिसाब से ये वाला मुंह आएगा जो हम लोग सीखे थे, ये, ये वाला आएगा। तो ये कब आएगा, जब ये कौन है, रोशन एंड कंपनी है। अब ये रोशन एंड कंपनी का ऐसा फेस कब आएगा, जब जितना भी प्रॉफिट और लॉस हुआ, जब वो बिजनेस के, बिजनेस से निकल के बाहर चला जाएगा, और किसके पास जाएगा वो, ऑब्वियसली वो जाएगा जो फर्म का ओनर है उन लोगों के पास ही जाएगा।
तो इससे क्या पता चल रहा, पता चल रहा है कि जब रोशन ये कुछ ओनर को पे कर रहा है, ठीक है, कोई भी कारण हो, तभी ना ये वाला फेस रोशन एंड कंपनी में आएगा, तब वही सब कारण ये इस तरफ आएगा, that is PROFIT&LOSS के, PROFIT&LOSS APPROPRIATIONS के डेबिट साइड में। कभी भी भूल से भी मत बोलना कि ये PROFIT&LOSS APPROPRIATIONS account के डेबिट साइड में एक्सपेंसेस आता है, एक्सपेंस नहीं आता है। तब तो तुम्हें रोशन का पापा जो दे रहे थे फैमिली मेंबर को, वो भी वो बता देंगे कि मेरा एक्सपेंस हुआ, एक्सपेंस नहीं, वो नहीं बताओगे। नॉमिनल अकाउंट के डेबिट साइड में कुछ ऐसा होगा जैसे ऐसा मुंह आएगा, तो ऑब्वियसली तो जो फंड का, जो फंड का आउटफ्लो हो रहा है तो तभी भी तो ये मुंह आएगा, क्योंकि बिजनेस में तो वो पैसा रह नहीं रहा है। तो इसीलिए जब रोशन एंड कंपनी जब ओनर लोगों को किसी भी कारण से पैसा दे रहा है, हाँ ऑब्वियसली ये भी याद रखना चाहिए कि उन लोगों का स्टेटस रहना चाहिए as a, as an owner, ठीक है। तो एज एन ओनर जब ये रोशन एंड कंपनी ओनर लोगों को जो भी पे करेगा, जिस कारण से रोशन एंड कंपनी से फंड बाहर चला जाएगा, आउटफ्लो होगा, वही चीज PROFIT&LOSS के, PROFIT&LOSS APPROPRIATIONS के डेबिट साइड में आएगा बस। और इसका उल्टा कर दो, जो जो भी कारण से रोशन एंड कंपनी या तो फिर एसोसिएट्स जो भी बोल लो, इसको फंड आएगा, फंड मिलेगा किलो के पास से बाहर नहीं, कभी भी बाहर कैसे, बाहर होगा थोड़ी ना ये PROFIT&LOSS APPROPRIATIONS आएगा। फंड इनफ्लो फ्रॉम ओनर्स होगा, जब ओनर से कुछ फंड रोशन एंड कंपनी में आएगा तब मुंह कैसा होगा, फेस कैसा होगा, ऐसा। तो यही तो बताता है कि अगर कुछ अच्छा हुआ, दैट इज इनकम गेन, वो वाला चीज नॉमिनल अकाउंट के हिसाब से क्रेडिट होता है, तो इसमें भी ये वाला मुंह आ रहा है, तो ऑब्वियसली वो कहाँ पे आ जाएगा, PROFIT&LOSS APPROPRIATIONS account के क्रेडिट साइड में। ठीक है, तो क्या समझ में आया? ये समझ में आया कि PROFIT&LOSS APPROPRIATION ACCOUNT ये भी नॉमिनल अकाउंट है, नॉमिनल नेचर का है। तो उस हिसाब से फर्म ऐसा जो भी काम कर रहा है जिससे फंड निकल के किसके पास जा रहा है, ओनर लोगों के पास जा रहा है, तो ऑब्वियसली फर्म का कंडीशंस ऐसा होगा, तो उस कारण के लिए वो डेबिट साइड में अप्रोप्रिएशन ऑफ आइटम के हिसाब से बैठ जाएगा। और ऐसा अगर कुछ कारण है जिस कारण से कुछ फंड रोशन एंड कंपनी में आ रहा है किलो के पास से, ओनर्स लोगों के पास से, तब मुँह ऐसा होगा तो ऑब्वियसली अच्छा वाला फीलिंग्स होगा, पॉजिटिव वाला फीलिंग्स होगा, तब नॉमिनल अकाउंट के हिसाब से वो गोल्डन रूल के हिसाब से कौन सी जगह पे आ जाएगा, क्रेडिट साइड में आ जाएगा, बस खत्म। अब तुम लोग पूछोगे ठीक है तब एक काम कीजिए, अब थोड़ा बता दीजिए इसको कंटिन्यू करके कि कौन सा कौन सा चीज़ डेबिट में आ सकता है और कौन सा कौन सा इस जगह पे क्रेडिट साइड में PROFIT&LOSS APPROPRIATION का आ सकता है। देखो इस जगह पे क्या हो सकता है, इस जगह पे मान लो कोई पार्टनर फर्म से ड्रॉ किया था, कुछ ड्राइंग किया था, पैसा उठाया था फैमिली के एक्सपेंस इनकर करने के लिए। तो अगर कोई पार्टनर फर्म से पैसा उठाएगा तो वो ड्राइंग के ऊपर फर्म भी इंटरेस्ट मांग सकता है, that is interest on drawing ये मांग सकता है। तो ये जो डिमांड कर रहा है फर्म, इससे पैसा आएगा, इससे पैसा रोशन एंड कंपनी के पास आएगा, फर्म लोगों के पास से। तो ये क्या हो जाएगा, तब इनकम हो जाएगा, ये क्रेडिट साइड में आ जाएगा। और डेबिट साइड में क्या क्या होगा, वही जो मैंने लिखा था पहले टू बोल के, salary to owners, to commissions to owners. उसके बाद मान लो जो जनरल रिजर्व है, जो रिजर्व है ये भी आ जाएगा, क्योंकि वो पहले हम लोग को पता था कि जो रिजर्व है ये अप्रोप्रिएशन आइटम होता है, क्योंकि ये एक्सपेंस नहीं होता, तो किसी ना किसी जगह पे तो आना चाहिए, इसीलिए रिजर्व कहाँ पे आएगा, रिजर्व आएगा पीएल एप्रो में, ठीक है, क्योंकि थोड़ा पैसा तुम साइड करके रख रहे हो, अगर बाद में जाके कोई काम लगेगा तो इसको तुम यूज़ कर सकते हो, तो इसको तुम कभी एक्सपेंस नहीं बोल सकते हो, इसलिए ये आएगा अप्रोप्रिएशंस अकाउंट में, दैट इज इसीलिए हम लोग इसको बोलते थे अप्रोप्रिएशंस आइटम। और क्या हो सकता है, और हो सकता है इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, ठीक है। तो और बाद बाकी ये सब मिलेगा। और इस जगह पे क्या आएगा, क्योंकि जैसे हम लोग PROFIT&LOSS ACCOUNT बनाते थे कैसे, ट्रेडिंग अकाउंट से ग्रॉस प्रॉफिट लेके, तो उसी हिसाब से जब इससे पहले हम जो बनाएँगे वो तो PROFIT&LOSS ACCOUNT बनाएँगे, तो प्रॉफिट एंड लॉस से हम लोग को क्या मिलेगा, हम लोग सोच रहे थे इस जगह पे सोच रहे हैं कि नेट प्रॉफिट मिल रहा है उस जगह से, तो इस जगह पे क्या लिखेंगे, नेट प्रॉफिट।
तो नेट प्रॉफिट मान लो हंड्रेड, अब इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग मान लो टेन, अब सैलरी मान लो ट्वेंटी, कमीशंस मान लो टेन, अब रिजर्व मान लो फाइव, अब इंटरेस्ट ऑन कैपिटल मान लो फिफ्टीन। तो इतना देने के बाद तो कितना हुआ, ये हुआ हंड्रेड एंड टेन और इस जगह पे थर्टी और ये ट्वेंटी, that is fifty, तो कितना हुआ सिक्सटी भी बचा हुआ है। तो ये सिक्सटी क्या होगा, ये सिक्सटी क्या होगा, ये सिक्सटी जो पार्टनर्स लोगों के बीच में, देखो जो भी पार्टनर रहेगा, तो हम लोग एज्यूम किए थे कि पार्टनर है रोशन, जॉय और गोपाल। तो ये जो तीनों पार्टनर है ये लोग क्या करेंगे, ये जो बिजनेस का जो बाद बाकी प्रॉफिट होगा ये सब प्रॉफिट को बांटने के लिए, प्रॉफिट या तो फिर लॉस बांटने के लिए उन लोगों के बीच में एक रेशियो पहले से डिटरमाइन होगा, जिस रेशियो का हम बोलेंगे प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो, जिसको इन शॉर्ट में हम बोलेंगे पी एस आर। तो हम मान लेते हैं इस जगह पे one is to one is to one, तो इस जगह पे वो शेयर ऑफ प्रॉफिट बोल के रोशन, जॉय और गोपाल में ट्वेंटी, ट्वेंटी एंड ट्वेंटी आ जाएगा, सिंपल, खत्म।